Hello everyone, welcome once again to SSCTPOINT। मैं शिव पांडे एक बार फिर से आज आपके सामने। आप सभी को पता है कि आपकी SSC की तैयारी के लिए यहाँ पे आपके जीके जीएस से रिलेटेड वीडियोस को एक वेल ऑर्गेनाइज्ड वे में और एक स्ट्रक्चर्ड वे में बनाए जाते हैं। इसकी पूरी सीरीज, जैसे आपकी इकोनॉमिक्स की सीरीज कंप्लीट हो गई, इंडियन ज्योग्राफी की सीरीज कंप्लीट हो चुकी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी की सीरीज कंप्लीट हो चुकी है और हम स्टैटिक में आ चुके हैं। और स्टैटिक्स में हम अच्छा खासा लर्न कर रहे हैं कि स्टैटिक जीके में टेम्पल्स पढ़ लिए हैं आप लोगों ने, ट्राइब्स पढ़ लिए हैं, टाउन्स पढ़ लिए हैं, बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली हैं हमने लोगों ने। आज हम पढ़ेंगे, हमने स्पोर्ट्स टर्म्स के बारे में पढ़ लिया है, आज हम स्पोर्ट्स की Trophies के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में? Trophies के बारे में। अगर आपको वीडियोस सही लग रही हैं, आपको लग रहा है कि ये आपके लिए हेल्पफुल हैं, तो आपको करना क्या है, सीधी बात है, इनको शेयर कर देना है। क्या करना है? शेयर करना। शेयर करना उन दोस्तों के साथ जिनको लगता है कि स्टैटिक का थोड़ा इशू है या उनको यही नहीं समझ में आता क्या पढ़े क्या छोड़ दे। और इसी के साथ साथ सब्सक्राइब करने का मतलब क्या होता है कि भाई आप क्या करोगे, इससे थोड़ा सा हमें प्रोत्साहन मिलता है कि अच्छा ठीक है, बच्चों को पसंद आ रहा है, बच्चे जुड़ रहे हैं, कुछ और अच्छा कंटेंट लेके आए। तो थोड़ा सा आप सब्सक्रिप्शन की तरफ भी ध्यान दे सकते हैं। ये हालांकि आपके ऊपर, आपके लिए फ्री भी है, सब्सक्राइब करना कोई बहुत ज़्यादा पैसे वाली चीज़ तो है नहीं, और हम तो इस पे अच्छे खासे पैसे लगा रहे हैं, तो हमारी भी हेल्प हो जाए और आपकी भी हेल्प हो जाए। जी हाँ, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पढ़ेंगे स्पोर्ट्स कप एंड Trophies के बारे में। आपको पता है जैसे थॉमस कप है, ये बैडमिंटन में होता है। डूरंड कप बहुत फेमस है फुटबॉल में, कैरेबियन कप टेनिस का है, देवधर ट्रॉफी क्रिकेट की है और सुल्तान अल्जा शाह कप हॉकी का है। ये कुछ ऐसे फेमस हैं जिनके नाम लगभग में आपको पता है या कहीं ना कहीं सुना होगा। लेकिन सवाल ये है कि ऐसे बहुत सारी Trophies होती हैं अलग-अलग स्पोर्ट्स से रिलेटेड, हमें आज वो जानना है जिनके नाम आपने ना सुने हों। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे बात करते हैं टेनिस की। मैंने टेनिस के बारे में काफी कुछ बताया है स्पोर्ट्स टर्म में भी कि देखिए भाई टेनिस जो है इसके एक साल में सबसे चार मेजर ग्रैंड स्लैम इवेंट होते हैं। मैंने बताया था यूएस ओपन और ऑस्ट्रेलियन ओपन, इनका कोर्ट कैसा होता है, वो एक तरह का टर्फ बिछा होता है। वहीं पे जो फ्रेंच ओपन है वो खेली जाती है किस पे, क्ले पे, और ये खेली जाती है विलियम ग्रास कोर्ट पे। किस पे खेली जाती है? ग्रास कोर्ट पे। इसी ग्रास कोर्ट वाले को लॉन टेनिस भी कहते हैं। तो बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि टेनिस और लॉन टेनिस में क्या है। ठीक है, यहाँ पे जो बंदा दिख रहा है इसे कहते हैं नोवाक जोकोविच। इनका नाम क्या है? सर्बिया के खिलाड़ी हैं, नाम है इनका नोवाक जोकोविच। खास बात क्या है, ऑस्ट्रेलियन ओपन को छोड़ के इन्होंने ये तीनों ओपन इस बार जीते हैं। मतलब मेल्स में तीनों ओपन उन्होंने इस बार जीते, सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम खेलने वाले। इसके अलावा राफेल नडाल का भी नाम सुनिएगा।
तो ये बहुत ही फेमस रहे हैं। और एक मेरे favourite Roger Federer, Roger Federer रहे हैं। वो कहाँ के रहे हैं रोजर फेडरर? रोजर फेडरर रहे हैं स्विट्जरलैंड के खिलाड़ी थे, स्विस खिलाड़ी थे वो, ठीक है। महिलाओं में हालांकि चारों ओपन में जीतने वालों का नाम अलग अलग रहा है, ठीक है। सेरेना विलियम्स बड़ी ही फेमस है वहाँ पे, अमेरिकन खिलाड़ी हैं सेरेना विलियम्स, महिलाओं में बहुत फेमस खिलाड़ी हैं। इंडिया की के टेनिस खिलाड़ी में आपने सानिया मिर्जा जी का नाम सुना होगा, इंडिया की टेनिस खिलाड़ी थी ये। और भी आ, वो रोहन बोपन्ना है, महेश भूपति जी हैं, ये कुछ बड़े फेमस खिलाड़ी हैं हमारे यहाँ मेल में टेनिस के। इसके अलावा कुछ छोटे मोटे जो कप्स खेले जाते हैं उसके बारे में अगर हम बात करें तो उसके बारे में अगर हम बात करें तो Rogers Cup, Ramanujam trophy, Miami Open, Miami Open आपको पता है, फिर ये यूएसए का हो गया। वही रोजर्स कप है, रामानुजम ट्रॉफी इंडिया में हो जाएगी आपकी टेनिस से रिलेटेड। डेविस कप खेला जाता है, ये लॉन टेनिस होती है। ये होती क्या है डेविस कप? लॉन टेनिस होती है। लॉन टेनिस का मतलब आपको समझा दिया, इसमें डेविस कप मेंस से रिलेटेड है और Billie Jean King Cup tennis women से रिलेटेड है। तो वुमेन्स की ट्रॉफीज का नाम कभी कभी, जैसे कि कुछ कप में तो क्या होता है मेल और फीमेल दोनों परफॉर्म करते हैं, जैसे ये जो यूएस ओपन है, ग्रैंड स्लैम होते हैं। लेकिन यहाँ पे डेविस कप में जैसे कि बात की जाए लॉन टेनिस में, तो ये डेविस कप केवल मेल्स के बीच में होता है, फीमेल्स के लिए बिली जीन किंग कप है। और बात करें तो फुटबॉल की बात करते हैं। फुटबॉल बड़े ही मेजर इवेंट्स हैं, ठीक है। फीफा आपने इसका नाम सुना होगा, हालांकि इसके अलावा भी काफी कुछ है, जैसे Rovers Cup, Santosh trophy, Vittal trophy लगभग में इंडिया में होते हैं। कहाँ पे होते हैं? इंडिया लेवल पे होते हैं। Mirinda cup, Subroto Mukherjee cup, FIFA world cup, FIFA world level पे है आपका। वहीं एक ये बंगाल पे बेस्ड है, बंगाल में फुटबॉल बहुत फेमस है, आपको पता है वेस्ट बंगाल में फुटबॉल बहुत फेमस है। डूरंड कप बहुत फेमस है, नेक्सन गोल्ड कप, तो याद रखिए डूरंड कप इंडिया का one of the major cup है फुटबॉल के रिलेटेड। तो ये कुछ नेशनल लेवल पे खेले जाने वाले हमारे यहाँ के टूर्नामेंट है, ठीक है, फुटबॉल से रिलेटेड। डूरंड कप काफी पूछा जाता है। इसके अलावा संतोष ट्रॉफी, संतोष नाम के दो जगह आएंगे तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये क्रिकेट में आएगा। Vittal trophy, Rovers cup, Subroto Mukherjee cup, ये किससे हैं आपके? वहीं हॉकी में जब भी कोई सिख नाम सुने, सिख नाम आपको सुनाई दे, सिख सॉरी ये गलत लिख दिया मैंने, उसके लिए माफ कीजिएगा। सिख नाम से कोई चीज, सिखों, सिख गुरुओं के नाम से कुछ सुनाई दे तो आप समझ लीजिएगा वो हॉकी से रिलेटेड होंगे। जैसे स्पोर्ट्स में हॉकी में देखिए महाराजा रणजीत सिंह जी गोल्ड कप है, गुरु नानक देव जी गोल्ड कप है, क्योंकि सिख कम्युनिटी का हॉकी में एक अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन रहा है। वहीं सुल्तान अल्जाह शाह कप हॉकी में है, रंगा स्वामी कप कहाँ पे है? हॉकी में है। बैटन कप हॉकी में है, तो रंगा स्वामी ये साउथ से नाम से हो गया। सुल्तान अल्जाह शाह कप ये मुस्लिम कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है। बैटन बैटन कप है। तो ये देखते हैं कि ये कुछ ऐसे नाम है, आपको नाम याद रखने हैं।
इसके लिए कोई बहुत ज़्यादा शॉर्टकट की जरूरत नहीं है, बल्कि इसको रिपीट करते रहें। रिपीटेशन जितना ज़्यादा करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको याद रहेगा। बाकी आपका जैसा इंटरेस्ट वाइज भी होता है, हालांकि आपको इंटरेस्ट भले है बट क्रिकेट के लोकल Trophies के बारे में भी आप नहीं जानते हैं। आते हैं बैडमिंटन में। बैडमिंटन में देखिए Thomas cup and Uber cup बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर कप है बैडमिंटन में, जिसमें से थॉमस कप मैन के लिए, उबर कप वुमेन के लिए है। इंडिया ने 2022 में पहली बार थॉमस कप जीता है, ये बहुत बड़ी बात है। वहीं पे देखिए सुदीरमन कप और नारंग कप बैडमिंटन के, ये, ये थोड़े इंटरनेशनल लेवल के हैं। ये क्या है, इंटरनेशनल लेवल पे आ जाते हैं थोड़े से, और ये वहीं पे नेशनल लेवल पे आ जाते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग लेवल होता है। बात करते हैं स्पोर्ट्स में, देखिए आपका फेवरेट गेम क्रिकेट आ गया, इसके टर्म्स के बारे में बात कर चुके हैं। देवधर ट्रॉफी तो आप सभी ने सुनी होगी, और एक सुनी होगी आपने, अ, मुश्ताक अली ट्रॉफी, ठीक है, ये दो तो हमने सुनी है। रणजी सुनी होगी आपने, रणजी होती है, ठीक है, रणजी ट्रॉफी होती है। जेके बॉस ट्रॉफी, Sheesh Mahal trophy, Wisden trophy, Titan cup, ये सब भी क्रिकेट से रिलेटेड टूर्नामेंट हैं। JK Boss, Sher Shah, Sheesh Mahal, Mushtaq Ali, Wisden trophy and Titan cup है, ठीक है। इसके अलावा विजय हजारे, विजय मर्चेंट या विजय हजारे ट्रॉफी कहा जाता है, ठीक है। DJ, GD Birla, Sharjah cup, Rani Jhansi trophy women's cricket के लिए हो जाएगा। वहीं पे राइडर कप, कनाडा कप और एलिशन कप, ये गोल्फ से रिलेटेड है। तो क्रिकेट के रिलेटेड याद रखिएगा, इसमें से रणजी, रानी झांसी, जीडी बिरला, शारजहां, विजय हजारे, अक्सर नाम सुनते होंगे विजय हजारे ट्रॉफी, राइट। तो वो थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। और गोल्फ का आपका हो गया, इसमें गोल्फ में वुमेन्स के लिए शोलेहिम कप जो होता है ये वुमेन्स के लिए रखा गया है। आगे बात करेंगे स्पोर्ट्स की, तो Dubai open, Limca trophy, confuse नहीं होएगा कभी भी, लिम्का ट्रॉफी सुनिएगा तो चेस से रिलेटेड होगा। वहीं प्रो कबड्डी, कबड्डी की एकमात्र लीग है जो इंडिया में चलती है फिलहाल, पॉपुलर जो है। वर्धमान ट्रॉफी हमेशा वेट लिफ्टिंग से, वर्धमान सुनने के बाद हमें थोड़ा कंफ्यूज नहीं, कंफ्यूजन आती है, तो याद रखिएगा वर्धमान ट्रॉफी का लेना देना किससे है, वेट लिफ्टिंग से है। तो देखिए लॉन टेनिस, मैं जैसे मैंने बोला सीधी बात जानिए, लॉन टेनिस या टेनिस बोलिए, सीधी बात है, ग्रास कोर्ट पे खेले जाने वाले टेनिस को लॉन टेनिस, कंफ्यूज नहीं होना, चारों सब टेनिस से रिलेटेड है। ये चार ग्रैंड स्लैम है, चार ग्रैंड स्लैम है। बाकी आपका एक डेविस कप अभी हमने पीछे, अ, रिवाइज किया था। इंडिया की, India create history Thomas cup first time title, India defeated Indonesia to win the Thomas cup first time, badminton से रिलेटेड। किदम्बी श्रीकांत, लक्ष्य सेन, श्री स्वस्तिक, रानक रेड्डी एंड चिराग शेट्टी, ये नाम आपको जो दिख रहे हैं ये सारे बैडमिंटन प्लेयर हैं इंडिया के। The tournament hosted was Bangkok Thailand 2023 का, अभी इसमें मेरे पास डिटेल मैंने मेंशन नहीं की है।
फुटबॉल में देखिए मैंने आपको बोला था उन सबको एक शॉर्ट में लीजिए, Rovers cup, Medrek cup, Santosh trophy, Vittal trophy, Subroto Mukherjee, वही सारी चीजें मैंने आपको यहाँ रिवाइज करवा दी। और रिवाइज कर लेते हैं क्रिकेट में, एक साइड से देखिए रणजी ट्रॉफी, रन से याद हो जाएगा, देवधर ट्रॉफी, दुलीप, दिलीप और द्विलीप फर्क है, दिलीप फुटबॉल, द्विलीप दुलीप, दुलीप, ओके। यहाँ पे देखिए ये आपका क्रिकेट हो जाता है, मैंने बोला था ना। ईरानी ट्रॉफी, ईरानी ट्रॉफी याद रखिएगा भाई। विजय हजारे हजार रन से याद रख लीजिए। Mushtaq Ali trophy, the S S England Australia, C K Naidu Ambati Rayudu के नाम से याद रखिएगा, सी के नायडू अंबाती रायडू, इस तरह से आपको याद हो जाएगा। चलिए तो अब सवाल यह है कि सुंदरीमान कप किससे एसोसिएटेड है? तो बैडमिंटन से। इनको तो आप जानते होंगे पीवी सिंधु जी, सभी लोग जानते हैं पीवी सिंधु जी को, ठीक है। ब्रॉन्ज ये क्या है, सिल्वर मेडलिस्ट हैं दो बार की हमारी, और ओलंपिक्स में सिल्वर मेडलिस्ट हो चुकी हैं दो बार, ठीक है। इसके बाद अगर आप बात करेंगे सुल्तान अल्जा शाह कप किससे रिलेटेड है, तो आप कहेंगे सर ये हो गया हॉकी से। किससे? हॉकी से। इसके साथ आगा खान कप, ध्यानचंद ट्रॉफी, महाराजा रणजीत सिंह, गुरु नानक दीन, रंगा स्वामी एंड बिगटन, ये सारे एक साथ एक जगह नोट डाउन कर लीजिए। हॉकी से रिलेटेड कप पूछे जाते हैं, note down it very carefully. Short video है, प्रिसाइज वीडियो है, मैक्सिमम से मैक्सिमम ये वीडियो आपका 10 मिनट का ही होगा, लेकिन ये 10 मिनट का वीडियो आपका एक क्वेश्चन क्रिएट करवाता है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे आपके। आगे बात करेंगे डेविस कप किससे रिलेटेड है, तो आप कहेंगे टेनिस में, वो भी मेन से रिलेटेड है। लॉन टेनिस के रिगार्डिंग बताया था ना, Billie Jean King cup women से रिलेटेड है। तो आपका यहाँ से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होगी थोड़ी सी। चलिए एक लास्ट स्लाइड पे आ जाते हैं। इनमें से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित है? तो मैंने अभी समझाया था कि चाहे रणजी हो, चाहे विजय हजारे हो या द्विलिप हो, दिलीप अलग हो गया और ये द्विलिप अलग है, ठीक है। तो ऑल ऑफ द एबव क्या है आपके क्रिकेट से रिलेटेड है। तो ये कुछ Trophies थी और इसके अलावा आपको स्पोर्ट टर्म्स मैंने पढ़ा दिए हैं। तो ये जो स्पोर्ट टर्म्स और Trophies हैं, ये वीडियो एक बार आप जरूर देख लें, आपका किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। आगे आने वाले वीडियोस में थोड़ा से हम ट्राइब्स वगैरह के बारे में भी पढ़ेंगे कि कौन सी ट्राइब्स कहाँ पाई जाती है, कितनी बड़ी जनसंख्या है, क्या इनकी इम्पोर्टेंस है। तो वो भी एक स्टैटिक का पार्ट है। कभी-कभी ट्राइब्स पूछ ली जाती है, गिने चुने 3-4 ट्राइब्स के नाम बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, 3 से 4 ट्राइब्स के नाम ज़्यादा पूछे जाते हैं और किस स्टेट में पाई जाती हैं, तो वो भी एक स्टैटिक का पार्ट है जिससे मुझे लगता है कि आपको पता होना चाहिए। तो आज की वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं किसी आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। सो जय हिंद, जय भारत, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।